शशी कपूर और जैनिफर केंडल की बेटी थेटर के बादशा प्रित्वी राज कपूर की पोती और रंगमंच के शहिंचा जोफरी केंडल की नाती नाम संजना कपूर संजना कपूर जब फिल्मों में आई तो ये बात साफ हो गई कि कपूर खांदान में कोई बंदिश नहीं कि उनकी लड़कियां फिल्मों में काम कर सकती हैं इनकी नानी लॉरा केंडल भी है कभी नेत्री थी और रंगमंच में इनके परिवार का बड़ा जबरदस योगदान है संजना कपूर की पढ़ाय लिखाई हुई बंबे इंटरनाशनल स्कूल मुंबई से इनके पिता ने एक बड़ी जबरदस फिल्म मनाई जो कि सन 1981 में आई थी जिसमें इनकी माता ने बड़ी जबरदस भूमिका निभाई थी उसमें एक करदार में ये भी नज़र आई 1984 की फिल्म उत्सव में भी ये नज़र आई थी और ऐसे छोड़े किरदार इनके भाई करण कपूर और कुनाल कपूर ने भी नभाए थे इनके पिता की ही प्रेड्यूस्ट फिल्म्स में और 1988 में संजना कपूर नज़र आई हीरो हीरालाल की हेरोईन बनी हीरो थे नसिरुदीन शाह बॉक्स ओफिस पर इस फिल्म ने कुछ खास कमाल नहीं दिखाया था और 1988 में मीरा नायर की जबरदस फिल्म सलाम बॉम्बे में भी ये नज़र आई थी पर बहुत जल्द ही इनोंने फिल्मों से के नारा कर लिया ये समझ गई थी इनका चहरा मोरा जरा विदेशी लगता है और हो जगता है कि इंडियन आउडियन्स दिल खोल के ने एक से पना करे पर थेटर से संजना का पूर जोड़ी रही 1990 में आकीरा कुरुसावा की फिल्म रोशोमोन पे आधारित एक नाटक में ये नज़र आई थी जिसमें इन्होंने मुख्य भुमी का निभाई एक ये बीर के नाटक अरण्यका में भी ये नज़र आई थी ये मुंबई शहर के जुहूई लाके में प्रित्फी थेटर के संचालन में लग गई कुछ टेलिविजन शोज में भी ये बतार एंकर नज़र आई जैसे कि अमुल इंडिया शोज और कुछ इंट्रिव्यू बेस्ट शोज भी इन्होंने किये इनके निज़ी जीवन की तरफ रुख करें तो इनकी शादी हुई बिमल रॉय की बेटी रिंकी भटाचारिया और बसु भटाचारिया के बेटे अधित्य भटाचारिया से लेकिन ये शादी तूट गई और फिर इनकी शादी हुई वालमिक थापड से और शादी से नेक बेटा है नाम हामिर हाला कि बाद में ये दिली शिफ्ट हो गएं लेकिन दिली और मुंबई के बीच फासला ही कितना है यकीनन कपूर खांदान के इस बिटिया ने बहुत से गलत फहिमिया दूर की और अपना एक अलग मगाम हासल किया महान प्रतिबहों के जीवन के बारे में जानने के लिए सब्सक्राइब करें पीपल एंड हिस्ट्री